तो देख सकते हैं यहाँ पर क्वेश्चन है, इसको हम लोग बिना सॉल्व किए इसका हम लोग आंसर पता करेंगे, ठीक है। तो देखिए इस तरह का क्वेश्चन को कैसे बनाया जाता है। बस आपको इसमें एक रूल्स याद रखना है कि सबसे पहले क्रिया जो होता है वह होता है भागा का, इसके बाद गुना का, ठीक है, इसके बाद जोड़ का और इसके बाद घटाव का, ठीक है, यह याद रखना है। सबसे पहले भागा का करना है तो चार से आठ में भागा लगाने पर कितना होगा, वह होगा दो, ठीक है। अब आपको दो से गुना करना है इस तीन में, यानी कितना हो जाएगा, वह हो जाएगा छः। अब आपको छः और छः को जोड़ना है तो वह हो जाएगा बारह, और बारह में से अब आपको चार को घटा देना है, यह कितना आ जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा आठ, ठीक है। इसी तरह से चलिए हम लोग दूसरा क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। तो तीन से छः में भागा लगाना है, कितना आएगा, यह आ जाएगा दो। अब दो से आपको चार में गुना करना है, कितना आ जाएगा, आठ आ जाएगा, ठीक है। आठ में तीन को जोड़ना है, यह हो जाएगा ग्यारह। ग्यारह में से आपको आठ को घटा देना है तो कितना बचेगा, तो यह बच जाएगा तीन, यानी इसका आंसर हो जाएगा तीन, ठीक है। तीसरा क्वेश्चन को अब हम लोग सॉल्व करके देखते हैं। तो चार में दो से भागा लगाना है तो यह हो जाएगा दो, दो से अब आपको छः में गुना करना है, यह हो जाएगा बारह, बारह में इस चार को जोड़ना है, यह हो जाएगा सोलह, सोलह में से दो को घटा देना है, यानी इसका आंसर हो जाएगा चौदह, ठीक है। तो चलिए अब हम लोग चौथा क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। तो इसमें क्या है, नौ में भागा लगाना है तीन से, तो इसका कितना आएगा, तीन आएगा। अब आपको तीन से आठ में गुना करना है, यह हो जाएगा चौबीस, चौबीस में छः को जोड़ना है तो यह हो जाएगा तीस, तीस में से आपको तीन को घटा देना है, यानी इसका आंसर कितना हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा सत्ताईस। तो इस तरह से आप आसानी से अपने दिमाग में jod ghatav guna और bhag को कर सकते हैं।